नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं GK Affairs YouTube channel. दोस्तों, गुजरात स्टेट इलेक्ट्रिसिटी कॉरपोरेशन के द्वारा जो विद्युत सहायक या फिर जूनियर इंजीनियर का पेपर हुआ था सितंबर महीने में, तो दोस्तों उसका हम डिस्कस करेंगे। आज हम इलेक्ट्रॉनिक्स का पेपर लेकर आए हैं। तो दोस्तों इस चैनल को आपको ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखना है, क्योंकि इस चैनल पे आपको प्रीवियस ईयर पेपर डिस्कशन किए जाते हैं General Awareness के सेक्शन को। तो देखिए, आपके पास भी कोई भी क्वेश्चन पेपर होता है तो आप gkaffairs25@gmail.com पर भेजिए और इसका pdf लेना है तो GK Affairs 25 नाम से टेलीग्राम चैनल होगा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, वहां से आप इसको ज्वाइन भी कर सकते हैं। बहुत सारे पेपर डिस्कशन हो चुके हैं। तो देखिए, जो पेपर स्टूडेंट भेजे हैं उसमें 1 और 2 नंबर जो फ्रंट पेज है वो मिसिंग था, तो तीसरे नंबर क्वेश्चन से डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन पूछा गया है कि by which of the following religious communities is Oppana जो डांस है, देखिए ओपन्ना डांस है केरल में, देखिए कहाँ का है तो ध्यान रखिएगा ओपन्ना डांस जो है वो केरल का है, लेकिन ये किस कम्युनिटी से बिलोंग करता है, किस रिलीजियस फिगर को बिलोंग करता है, तो ये मुस्लिम कम्युनिटी का है। ओपन्ना जो डांस है केरल का, ये आपको ध्यान रखना है। तो मुस्लिम भाई बंधुओं का ये त्यौहार है ओपन्ना डांस, तो इसको ध्यान रखिएगा, केरल का डांस है ये। उसके बाद देखिए पूछा गया है कि श्रीकांत किदाम्बी यानी कि किदाम्बी श्रीकांत जो है किस खेल से जो रिप्रेजेंट करते हैं इंडिया को, तो बैडमिंटन इसका करेक्ट आंसर होगा। ये फोटो देख सकते हैं, ये हैं किदाम्बी श्रीकांत। इसी तरह से और भी बहुत सारे प्लेयर्स हैं बैडमिंटन के, जैसे लक्ष्य सेन आपको ध्यान रखना है, उसके बाद एच एस प्रणय, परुपल्ली कश्यप। उसके बाद महिलाओं में बात करते हैं तो दो नाम आपको एकदम ध्यान रखना है, पीवी सिंधु और साइना नेहवाल। ये आपको कुछ बैडमिंटन के प्लेयर्स का मैंने नाम बताया है जो आपको ध्यान रखना है। तो किदाम्बी श्रीकांत जो है बैडमिंटन खेलते हैं। उसके देखिए ये बहुत ही मुझे फ़नी क्वेश्चन है, क्योंकि इस तरह से पूछा गया है कि विक्की कौशल ने किससे शादी की है, तो कैटरीना कैफ, ये आपको ध्यान रखना है, इस तरह से आपको ध्यान रखना है। और इनका शादी 9 दिसंबर 2021 को हुआ था। पता नहीं जब पूछ दिया गया है कि किससे शादी की है तो हो सकता है कभी डेट भी पूछ लिया जाए, तो ध्यान रखिएगा 9 दिसंबर 2021 को इन दोनों की शादी हुई थी और बहुत ही पर-, प्रचलित रही थी, चर्चित रही थी ये खबर, तो इस वजह से क्वेश्चन पूछा गया है। अब देखिए क्वेश्चन है कि which of the following two states of India connected by the Dhola Sadiya bridge. तो देखिए धोला सादिया ब्रिज को जो है भूपेन हजारिका ब्रिज भी कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तो असम और अरुणाचल प्रदेश को कनेक्ट करती है, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए ये मैप आपको मैं दिखा रहा हूँ, तो ये आपको ब्रह्मपुत्र रिवर देखने को मिल रहा है, जहाँ पर देखिए इस आपको लोहित रिवर है, ये लोहित रिवर आपको देखने को मिल रहा है और इसी पे ये आपको यानी कि ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरी है, तो ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरी है लोहित रिवर और इसी पे धोला सादिया ब्रिज है जो कि 9.15 किलोमीटर है, 9.15 किलोमीटर। और इसको देखिए जैसा कि मैंने बताया भूपेन हजारिका सेतु भी बोलते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, जो कि असम और अरुणाचल प्रदेश को कनेक्ट करती है।
तो अब देखिए इस यहाँ पर आपको ब्रह्मपुत्र नदी ये आपको देखने को मिल रहा है और इसी में जो है डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क जो है असम में ही है। तो ये आपको एक नेशनल पार्क भी मैंने करवा दिया कि डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क आपको असम में ही देखने को मिलती है। और यहाँ पर आपको लोहित रिवर भी ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरी है और इसी पे ढोला सादिया ब्रिज है जो कि आपको 9.15 किलोमीटर है, जो कि असम को अरुणाचल प्रदेश से कनेक्ट करती है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म क्या है। तो W H O World Health Organization इसका फुल फॉर्म है। तो देखिए यूनाइटेड नेशन की जितने भी ऑर्गेनाइजेशन हैं जैसे कि I L O, International Labour Organization, W H O आपको वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसी तरह से यूनेस्को, यूनिसेफ आप लोग जरूर जो है ध्यान रखिएगा। अब देखिए डब्ल्यू एच ओ के बारे में जानिए तो आपको ये जो है प्रमुख जो है हेल्थ से रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन है यूनाइटेड नेशन की, जिसका फॉर्मेशन 7 अप्रैल, ध्यान रखिएगा 7 अप्रैल 1948 को हुआ था। अब देखिए ये 7 अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे भी मनाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और इसका हेड क्वार्टर जनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। और इसके हेड अभी कौन है तो टेड्रोस अधानोम आपकी डायरेक्टर जनरल है, ये आपको पता होना चाहिए। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि कौन सा रीजन में जो है पाला डायनेस्टी जो है यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है। तो ये आपको देख पा रहे होंगे, ये आपको नॉर्थ और ईस्ट जो है इंडिया का आपको देखने को मिल रहा होगा। ये पाला एम्पायर का क्षेत्र था पूरा, जो कि बिहार और बंगाल क्षेत्र है प्रेजेंट इंडिया का, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो बिहार और बंगाल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए पाल वंश का संस्थापक थे गोपाल, ध्यान रखिएगा गोपाल के द्वारा जो है पाल वंश का स्थापना किया गया था, तो गोपाल इसका जो है आपको ध्यान रखना है। तो अब गोपाल ने ही ओदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। ओदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना गोपाल ने ही की थी और गोपाल जो है बौद्ध धर्म का अनुयायी था। और पाल वंश के जो है महान शासक हुए थे कौन, तो धर्मपाल, जो कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना धर्मपाल के द्वारा की गई। तो ध्यान रखिएगा पाल वंश के संस्थापक गोपाल, गोपाल के द्वारा ओदंतपुरी विश्वविद्यालय, जबकि पाल वंश के महान शासक हुए थे धर्मपाल, जिसके द्वारा जो है विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। और वर्तमान जो भारत है उसमें बिहार और बंगाल का क्षेत्र था पाल वंश। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि कंटेक्स्ट ऑफ द टेक्नोलॉजी, तो ई सी टू का मतलब क्या है, तो इलास्टिक कंप्यूट क्लाउड होता है इसका मतलब, तो इसको ध्यान रखिएगा इलास्टिक कंप्यूट क्लाउड होता है ई सी टू, ये आपको सिंपल सा याद रखना है। उसके बाद देखिए which of the following senior political leaders receive the prestigious Padma Bhushan award from the government of India in 2022। तो देखिए 2022 आपको ध्यान रखना है, ये करंट का क्वेश्चन है, लेकिन आपको ध्यान रख लेना है कि 2022 में कुल मिलाकर 128 लोगों को पद्म अवार्ड दिया गया। 128 लोगों को अगर हम बात करते हैं, अब देखिए 128 में आपको डिवाइड करना है तीन कैटेगरी में, क्योंकि पद्म विभूषण 4 लोगों को, पद्म भूषण जो है मिला 17 लोगों को और पद्मश्री मिला एक सात लोगों को, तो कुल मिलाकर 128 लोग हो गए। अब देखिए चार लोग पद्म विभूषण, सत्रह पद्म भूषण और 107 जो है पद्मश्री। तो देखिए सभी का नाम याद रखना जो है मुश्किल होता है, तो इनको जो है पद्म भूषण मिला। देखिए सत्रह वाले कैटेगरी में है गुलाम नबी आज़ाद को, इनको ध्यान रखना है। अब देखिए आपको जो है कम से कम पद्म विभूषण तो याद रखना ही होगा, जो कि चार लोगों को मिला था। तो देखिए प्रभा अत्रे आर्ट के फील्ड में महाराष्ट्र से हैं, श्री राधेश्याम खेमका जो कि मरणोपरांत मिला है लिटरेचर एंड एजुकेशन में उत्तर प्रदेश से, और जनरल बिपिन रावत जो कि भारत के फर्स्ट सीडीएस थे, तो सिविल सर्विस के क्षेत्र में इनको उत्तराखंड से हैं, और कल्याण सिंह जो कि पब्लिक अफेयर उत्तर प्रदेश से हैं। ये चार पद्म विभूषण मिले हैं। और देखिए सत्रह जो लोगों को मिला है वो है पद्म भूषण। तो इस तरह से आप लोग देख पा रहे हैं कि पाँचवें नंबर पे गुलाम नबी आज़ाद है, जिनको पब्लिक अफेयर जम्मू कश्मीर से बिलोंग करते हैं और इनको पद्म भूषण मिला है। इसी तरह से विक्टर बनर्जी, गुरमीत बावा, बुद्धदेव भट्टाचार्य जी, नटराजन चंद्रशेखरन। तो इस तरह से आपको एक बार नज़र दौड़ा लेना है। तो देखिए राशिद खान एक क्रिकेटर नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश में आर्ट्स से बिलोंग करते हैं। उसके बाद देखिए राजीव महर्षि सिविल सर्विस। उसके बाद आप देख सकते हैं साइरस पूनावाला को मिला है यहाँ पर। उसके बाद देख सकते हैं सत्या नडेला को मिला है। तो इस तरह से देवेंद्र झझरिया एक है। इस तरह से आपको पूरा एकदम एक नज़र जो है ज़रूर दौड़ा लेना है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। पूरे मैंने डिस्कस किए हैं जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे जीके का, तो अदर एग्जाम का भी पेपर इसी तरह से डिस्कशन होते रहेगा। बस आपको क्या करना है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को प्रेस कर लेना है और वीडियो को ज़रूर शेयर करना है और लाइक भी कर देना है। सो thank you दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।